Welcome back to my channel GirleeCorner. आज हम आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाले हैं जो कि हर घर में बहुत ही यूज़ होती है, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए एक प्लेट लेंगे और उसके साइज़ का दो कपड़े काट लेंगे। दोनों कपड़ों के बीच में हम एक फोम कट कर लेंगे, उसी तरह गोल कट करके अब इसे सिलाई कर देंगे। सिलाई खिसके नहीं, उसके लिए हम पहले सेफ्टी पिन की मदद से उसे सिक्योर कर लेंगे और उसे इस तरह से सील लेंगे। ये देखिए, इसकी सिलाई हो चुकी है। अब है बारी इसमें पाइपिंग लगाने की, ताकि ये थोड़ा सुंदर दिखे। तो चलिए इसमें लगाते हैं पाइपिंग। उसके लिए हमने ले लिया है इस तरह का एक कपड़ा। अब हम इसे इस तरह रखकर इसकी चारों ओर से सिलाई कर देंगे, बिल्कुल यहाँ तक, और बचे हुए कपड़े को कट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे इस तरह से मोड़ेंगे और इसे पलटते हुए पीछे की तरफ से इस तरह ले जाएंगे और इसकी चारों ओर से गोल सिलाई कर देंगे। बस बन गया। तो इस तरह से ये बन जाएगा, आप देख सकते हैं। तो आप जानना चाहते हैं कि इसका उपयोग क्या है, तो चलिए हम आपको जल्दी से बता देते हैं कि इसे रोटी रखने के लिए कैसे यूज़ करना है। बेहतर होगा इसके लिए आप जो कपड़ा यूज़ करेंगे वो कॉटन का हो, क्योंकि उसमें नमी अच्छे से एब्जॉर्ब होती है। तो इस तरह से हमने रोटी रखने के लिए इसे यूज़ कर लिया है। आप चाहें तो इसमें हैंडल भी लगा सकते हैं, जिस तरह से हमने एक रोटी जो रखने का है उसे हैंडल लगाया था। ये देखिए, इस तरह से इसे यूज़ करना है। इसमें जो आपकी रोटी है वो गर्मा गर्म घंटों तक बनी रहेगी। I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching and keep watching GirleeCorner.